हेलो दोस्तों तो दोस्तों आज हम लोग Alita the battle angel का full movie explain करने वाले हैं। तो बिना समय गवाए चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों मूवी की शुरुआत होती है एक कचड़े के ढेर से, और वह कचड़े का ढेर एक जोलम से आती है। जोलम यानी इंसानों की दुनिया से एक दूर दुनिया, जो कि इंसानों की दुनिया से अलग रहती है, जिसको जोलम नाम दिया गया। उस कचड़े के ढेर में एक डॉक्टर आता है। वह डॉक्टर रोबोट का इलाज करता है और वो भी फ्री में। वह डॉक्टर कचड़े के ढेर से अपने काम की कोई चीज खोजने आता है, जहाँ पे उसे एक टूटा फूटा रोबोट मिलता है, जिसका सिर्फ दिमाग चालू रहता है और उसका पूरा बॉडी तबाह हुआ रहता है। वह डॉक्टर उस रोबोट को अपने घर ले जाता है। वह डॉक्टर उस लड़की का जो टूटा फूटा शरीर रहता है उसमें एक नया बॉडी इंजेक्ट कर देता है, जो कि उसी की बेटी का वह बॉडी रहता है, जो कि वह अपनी बेटी को यह बॉडी लगाना चाहता है और उसकी बेटी मर चुकी होती है और वह बॉडी बहुत समय से रखा हुआ रहता है। वही बॉडी को इस लड़की के बॉडी में लगा देता है। उसके बाद वह लड़की को होश आता है। जब उसे होश आता है तो उसके बाद उसे अपने अतीत के बारे में कुछ नहीं पता रहता है, यहाँ तक कि उसे अपना नाम के बारे में ही कुछ पता नहीं रहता है। तब उसे वह डॉक्टर बताता है कि तुम्हें कचरे के ढेर से लाया गया है। वही समय वह डॉक्टर उसे एक नाम देता है, जो कि नाम रहता है अलीटा। यह नाम उस डॉक्टर की बेटी का रहता है, जो कि उस लड़की को देता है। उसके बाद वह डॉक्टर उस लड़की को बाहर की दुनिया दिखाने के लिए बाहर निकालता है।
तभी वहां से गुजर रहे रोबोट के नीचे एक कुत्ता आने वाला रहता है, तभी अलीटा उसे बचा लेती है।
और अलीटा को वहां से गुजर रहे एक लड़का बचाता है, जिसका नाम रहता है ह्यूगो। वहीं से अलीटा उस लड़के को पसंद करने लगती है। अगले सीन में एक लड़की का मर्डर हो जाता है और वही रात अलीटा उस डॉक्टर के हाथ में चोट लगा हुआ देखती है। तब अलीटा को शक होता है कि इस डॉक्टर ने ही उस लड़की को मारा है। उसके अगले सुबह अलीटा उस डॉक्टर को बोल के बाहर घूमने के लिए निकलती है। तभी एक औरत अलीटा को देख के शौक हो जाती है। यह औरत डॉक्टर की पत्नी रहती है और वह अलीटा को देख के इसलिए शौक हो जाती है क्योंकि उसका जो बॉडी रहता है वह उसकी बेटी का ही रहता है। उसके बाद अलीटा ह्यूगो से मिलने जाती है, जो कि वहाँ पे एक बास्केटबॉल मैच हो रहा होता है, लेकिन थोड़ा अलग टाइप से। और अलीटा शुरू में तो वह खेलने नहीं जानती, लेकिन मैच एंडिंग होते होते अलीटा वहाँ की फेवरेट प्लेयर बन जाती है। उसके अगले दिन ह्यूगो अलीटा को एक जगह लेके जाता है, जहाँ पे वह अलीटा को बताता है कि उसका सपना है जोलम जाना, जिसके लिए वह पैसे जमा कर रहा है और वह पैसे वह किसी के पार्ट पुर्जा को बेच के कमाता है। उसी के रात में डॉक्टर अपना हथियार लेके एक लड़की को फिर से मारने के लिए निकलता है, लेकिन उसके पीछे पीछे अलीटा आती है और उसे मारने से रोक देती है। फिर वहाँ पे दो चार रोबोट फिर से आ जाते हैं, उस डॉक्टर और अलीटा को घेर लेते हैं। तब वहाँ पे ये पता चलता है कि वह जो डॉक्टर है वो हंटर वॉरियर है। हंटर वॉरियर वो होते हैं जो कि पैसों के लिए शिकार करते हैं, जिसके ऊपर इनाम होता है। और वहाँ पे एक रोबोट डॉक्टर को मारने ही वाला होता है, तो अलीटा उस रोबोट को मार देती है। तो फिर दूसरा रोबोट अलीटा को फिर से मारना चाहती है, लेकिन अलीटा उस रोबोट को भी मार देती है। उसके बाद जो सबसे आखिरी वाला रोबोट रहता है उसे भी अलीटा बहुत बुरी तरीके से मारती है। यह देख के वह डॉक्टर बहुत ही हैरान होता है और वह आखिरी रोबोट जिंदा बच जाता है और वह वहां से भाग जाता है। उसके बाद डॉक्टर अलीटा को बताता है कि उसकी एक बेटी थी, जो कि उसकी बेटी को कुछ बुरे रोबोट ने मार डाला था, इसीलिए वह हंटर वॉरियर बन गया ताकि उसकी बेटी की मौत का वह बदला ले सके। अगला सीन में हमें दिखाया जाता है कि जो रोबोट को अलीटा ने बहुत बुरी तरीके से मारा था, उसका नाम रुएस्का रहता है। वह इलाज के लिए एक डॉक्टर के पास जाता है और यह डॉक्टर उस डॉक्टर की पत्नी रहती है और यह डॉक्टर विक्टर के लिए काम करती है।
है।
तो फिर वहाँ पे विक्टर बोलता है कि इसे मत बनाओ। तब इसके शरीर में जो जोलम का जो मालिक रहता है उसका नाम रहता है नोवा, वह उसके शरीर में प्रवेश कर जाता है और वह विक्टर और डॉक्टर को आदेश देता है कि इसे फिर से बनाए ताकि यह उस लड़की को मार के मेरे पास लेके आ जाए। अगला सीन में अलीटा ह्यूगो के साथ एक मैच में जाती है। इस मैच में एक बॉल पकड़ के एक जगह पे ले जाना रहता है, लेकिन इस मैच में जिंदगी और मौत का भी खेल होता है और इस मैच को जो भी जीतता है वह इनाम में बहुत सारा उसे पैसे दिए जाते हैं।
है। है।
उसके बाद वहाँ पे ह्यूगो के साथी आ जाते हैं और ह्यूगो वहाँ से चला जाता है और ह्यूगो अपने साथियों के साथ जाके उस मैच का जो विनर रहता है उसे पकड़ के उसका वह हाथ काट के विक्टर को दे देता है, जिसके बदले वह ह्यूगो को बहुत सारा पैसा देता है और विक्टर उसके हाथ से जो रुएस्का रहता है उसको एक अच्छा खासा हथियार बनाना चाहता है। अगले सीन में ह्यूगो अलीटा को एक जहाज के पास लेके जाता है जो कि युद्ध के दौरान वहाँ पे गिरा पड़ा हुआ था। वह उसे वहाँ पे इसलिए लेके जाता है ताकि उसे अपने अतीत के बारे में कुछ याद आ सके। अलीटा फिर उस जहाज के अंदर जाती है और वहाँ से एक बॉडी निकाल के लाती है और यह बॉडी अलीटा की ही रहती है। उसके बाद अलीटा हंटर वॉरियर बन जाती है ताकि वह ह्यूगो के जोलम जाने का सपना को पूरा कर सके। उसके बाद अलीटा हंटर वॉरियर के अड्डे पे जाती है जहाँ पे सारे हंटर वॉरियर पैसे लेके शिकार करते हैं। वहाँ पे एक जालिम हंटर वॉरियर से अलीटा की मुलाकात होती है जो कि बहुत ही खतरनाक रहता है। वह अलीटा से बदतमीजी करता है और अलीटा बहुत बुरी तरीका से उसे पीट देती है। उसके बाद अलीटा वहाँ पे जितने हंटर वॉरियर रहते हैं वह सबकी पिटाई कर देती है। उसके बाद वहाँ पे रुइस्का आ जाता है जिसको अलीटा ने शुरुआत में बहुत बुरी तरीका से पीटी थी और वह पहले से बहुत ही ज्यादा खतरनाक हो जाता है। वहाँ पे वह अलीटा को मारने आता है और अलीटा और रुइस्का के बीच बहुत ही जबरदस्त लड़ाई होती है, लेकिन आखिर में रुइस्का अलीटा का पूरा बॉडी तबाह कर देता है। तभी डॉक्टर आके वहाँ से उसे बचा लेता है। उसके बाद वह डॉक्टर अलीटा की बॉडी में वह बॉडी फिट कर देता है जो कि अलीटा उस जहाज से लेके आई थी। उसके बाद अलीटा ह्यूगो को अपना हार्ट देती है जिसके थ्रू वह उसके हार्ट को बेच के वह पैसे जुटा के जोलम जाता है, लेकिन ह्यूगो उसे लेने से मना कर देता है। तब अलीटा फैसला करती है कि वह जो मैच है, जो डेथ मैच है, जो कि खतरनाक वाला बास्केटबॉल मैच है, वह उसमें जीत के वह ह्यूगो को पैसे दे के जोलम भेज सके। लेकिन विक्टर वहाँ पे जितने भी प्लेयर रहते हैं वह सबको खरीद लेता है और वह अलीटा को मारने के लिए कहता है, लेकिन उस मैच में अलीटा सबकी पिटाई कर देती है। तभी एक हंटर वॉरियर ह्यूगो को जान से मारने के लिए आता है। यह वही हंटर वॉरियर रहता है जिसको अलीटा ने पीटा था और वह उसी का बदला लेना चाहता था, इसलिए वह एक आदमी का खुद से मर्डर करता है और वह ह्यूगो को फंसा देता है और उसे क्रिमिनल बना देता है और इसलिए वह उसे मारने के लिए दौड़ाता है। लेकिन वह ह्यूगो अलीटा को फोन कर देता है और अलीटा उसे बचाने के लिए वहां दौड़ पड़ती है और वह हंटर वॉरियर जैसे ही ह्यूगो को मारने वाला रहता है वैसे ही अलीटा आती है और उस हंटर वॉरियर को पिटाई कर देती है। तब अलीटा को वहाँ पता चलता है कि ह्यूगो क्रिमिनल लिस्ट में है और उसका मरना तय है, क्योंकि उस सिटी का रूल है जो भी क्रिमिनल रहता है उसे मार दिया जाता है और उसका शिकार हंटर वॉरियर करती है। तो अलीटा भी हंटर वॉरियर रहती है, इसलिए अलीटा बोलती है कि इसे मैं मारूंगी और वह ह्यूगो को मार देती है। लेकिन वहाँ पे डॉक्टर की पत्नी मौजूद रहती है और वह एक टेक्नोलॉजी से ह्यूगो के दिमाग को बचा लेती है और उस दिमाग को रोबोट्स के शरीर से जोड़ दिया जाता है, जिससे कि वह ज़िंदा रहता है। उसके बाद अलीटा तलवार लेके विक्टर के पास जाती है, क्योंकि विक्टर वही था जो कि जो कि ह्यूगो को झोलम भेजने का प्रॉमिस किया था। इसके बदले वह पैसे मांग रहा था और अलीटा को लगता था कि ह्यूगो की ये हालत की जिम्मेदार विक्टर भी है, इसलिए वह तलवार लेके विक्टर के पास जाती है। तभी उसके वहाँ की रोबोट सिक्योरिटी अलीटा को रोक लेती है, लेकिन अलीटा सब रोबोट को मार देती है। उसके बाद वह विक्टर के पास पहुँचती है, तभी वहाँ पे रुइस्का आ जाता है और उन दोनों की ज़बरदस्त लड़ाई होती है और अलीटा रुइस्का को भी मार देती है। और उसी समय जोलम के मालिक नोवा विक्टर के शरीर में प्रवेश करता है, लेकिन अलीटा उसे भी मार देती है और उसे चैलेंज देती है कि तुमने मुझे कमज़ोर समझ के बहुत बड़ी गलती कर दी।
उसके बाद ह्यूगो को जैसे ही होश आता है वह एक पैप के सहारा वह जोलम जाने की कोशिश करता है, लेकिन तभी अलीटा आके उसे रोक लेती है और ह्यूगो बोलता है कि मैं नीचे क्रिमिनल हूँ, अगर मैं नीचे रहा तो मैं मारा जाऊंगा, हमारी दुनिया ऊपर है। और किसी तरह वह ह्यूगो को मना लेती है, लेकिन वहीं पे एक ऊपर से हथियार आता है और ह्यूगो का पूरा बॉडी को तबाह कर देता है, लेकिन अलीटा उसे बचा नहीं पाती और वह वहां से नीचे गिर जाता है और मूवी यहीं पे एंडिंग हो जाती है।